Evolution of political system in Pakistan and its relationship with definitely the subject of political sociology. Pakistan's political system को समझना और उसका relationship Political Sociology के साथ बनाना क्यों ज़रूरी है? Political Sociology का जो सब्जेक्ट है ये बेस करता है, इसकी बुनियाद है रियासत, मुआशरा और इंसान। जब पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम की बात होगी तो ज़ाहिर है बर सग़ीर के अंदर रहने वाले लोगों को जब मुआशरती हवाले से बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा तो मुसलमान लीडरशिप ने ये फ़ैसला किया कि इकट्ठे एक मुआशरे के अंदर रहते हुए लोगों के मसाइल का हल मुमकिन नहीं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि एक और नई रियासत का वजूद जो है उसके लिए कोशिश की जाए और बिलाखिर जो है पाकिस्तान का वजूद इसी मसले के हल के तौर पर दुनिया के सामने नज़र आया और यही ताल्लुक़ है पाकिस्तान के वजूद और Political Sociology के साथ उसके रिलेशनशिप का, जिसकी वजह से हम Political Sociology के अंदर evolution of Pakistan political system के सब्जेक्ट को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। Because before partition, Muslim leaders under the umbrella of All Indian Muslim League struggled for the establishment of a separate state for the Muslim nation. क्योंकि मुसलमानों की अपनी एक पहचान थी, मुसलमानों की अपनी एक आइडेंटिटी थी, उस आइडेंटिटी की बका की खातिर ये ज़रूरी था कि वो मुआशरा जहाँ उनको अपनी सकाफ़त, अपनी पहचान की इजाज़त नहीं मिल रही, तो उनके लिए अलहदा एक रियासत जो है वो कायम की जाए। So in the post inter independence era, Pakistan faced many issues, and due to those issues, Pakistan was not able to establish a proper democratic system in the country. क्यों ये निज़ाम कायम नहीं हो सका जिसकी खातिर एक जमहूरी निज़ाम की खातिर पाकिस्तान जो है उसको मांगा गया था और उसके लिए कोशिश की गई थी। These issues and hurdles, they were mainly defined by many political scientists and mainly Palmer as the identity crisis. Pakistan के अंदर जो हिस्सा पाकिस्तान, जो ज्योग्राफिकल पार्ट पाकिस्तान को मिला, जो इलाका पाकिस्तान को मिला, इसके अंदर चूँकि बहुत सी आइडेंटिटीज़ मौजूद थी।
वो आइडेंटिटीज़ अपनी अपनी पहचान रखती थी। होना तो ये चाहिए था कि जब एक रियासत कायम हो गई तो ये तमाम आइडेंटिटीज़ जो थी वो अपनी पहचान को एक लार्जर इंटरेस्ट में रियासत के साथ उसका एक ऐसा ताल्लुक़ जोड़ देती जहाँ पर कि रियासत के लिए काम करना मुमकिन हो जाता। लेकिन पाकिस्तान के केस में बहुत सारे हकाइक ऐसे रहे कि जहाँ ये आइडेंटिटीज़ वो वर्केबल रिलेशनशिप पॉलिटिकल सिस्टम के साथ कायम नहीं कर सकी। इस वजह से पॉलिटिकल सिस्टम प्रॉपरली इस्टेब्लिश और वर्किंग कंडीशन में नहीं आ सका। इसके साथ साथ और बहुत से भी मसाइल थे जिनमें एक लिजिटमेसी का क्राइसिस था। देखिए, लिजिटमेसी जो है वो एक तारीख़ी कॉन्टेक्स्ट के अंदर पॉलिटिकल साइंस में जब लिजिटमेसी की डिबेट आती है तो उसका ताल्लुक़ जोड़ा जाता है कि किस वजह से एक प्रॉपर लीगल रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट जो है वो कायम नहीं हो सकी। लेकिन आज 21वीं सदी के अंदर लिजिटमेसी उससे निकल कर एक और डायमेंशन में दाखिल हो चुकी है, जहां हुकूमतों की कारकर्दगी उनकी जायज़ियत को या उनकी लिजिटमेसी को डिटरमिन करती है। तो यहाँ ये देखना भी ज़रूरी है कि पाकिस्तान के अंदर बाज़ औक़ात पार्टिसिपेशन का क्राइसिस आया, बाज़ औक़ात ज़राए की तकसीम के हवाले से मसाइल आ गए और बिल इन तमाम के मिलने से हुकूमतों की कारकर्दगी सवालिया बनती चली गई। Then the political system of Pakistan has evolved with the passage of time, experienced different modes of authorities like governor rule, bureaucratic rule, military dictatorship, democratic governments under military shadows, and then now presently the free uh, election based governments. तो पाकिस्तान के अंदर जो वेरियस मॉडल्स जो हैं वो ऑपरेटिव रहे। कभी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट रहा, कभी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट रहा, कभी उन निज़ामों के अंदर मुख्तलिफ़ तरह के मसाइल की वजह से कुछ फोर्सेस जो हैं वो डोमिनेटिंग रहीं। कभी कहीं पर गवर्नर राज भी लगाना पड़ा, कभी कहीं ब्यूरोक्रेसी डोमिनेट रही, कभी मिलिट्री डिक्टेटरशिप को भी एक्सपीरियंस किया गया। लेकिन बाज़ औक़ात प्रॉपर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स भी आई जो इलेक्शन जीत कर जिन्होंने के गवर्नमेंट जो है वो इस्टेब्लिश कराई। लेकिन इन सब के साथ हमें जो चीज़ समझनी है या देखनी है वो ये है कि the sociological perspective about the evolution of Pakistan's political system that shows that ethnic, religious and other minor identities remained main hurdle in the development of pure democratic political system.
यानी जो बात मैंने अभी आगाज़ में कही आपसे वो ये है कि सब कॉन्टिनेंट के अंदर चूँकि एक बहुत सारी ऐसी बाहर से एक्सटर्नल फोर्सेस आती रहीं जिन्होंने यहाँ अपनी कल्चरल करेक्टरिस्टिक्स इंट्रोड्यूस कराई, उसकी वजह से यहाँ जो बिरादरी सिस्टम वजूद में आया, जो कास्ट सिस्टम वजूद में आया, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। वो कास्ट सिस्टम कहीं पंजाब में बिरादरी सिस्टम बन गया, सिंध के अंदर एक और उनका निज़ाम जो है वो इस्टेब्लिश हुआ, बलूचिस्तान के अंदर, के पी के अंदर जो ट्राइबल कल्चर डेवलप हुआ, उस सब की अपनी अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। उन कैरेक्टरिस्टिक्स को अगर निज़ाम का हिस्सा बनना था तो उसमें उनके अंदर मॉडर्नाइजेशन और डेवलपमेंट का एलिमेंट लाना ज़रूरी था। और वो किस तरीके से आ सकता था कि पाकिस्तान के अंदर जो सोशल कॉन्टेक्स्ट है उसको बदला जाता। उस सोशल कॉन्टेक्स्ट को बदलने के लिए ये ज़रूरी था कि पाकिस्तान के अंदर एजुकेशन को प्रमोट किया जाता, सोशलाइजेशन पर फोकस किया जाता, कम्युनिकेशन पर फोकस किया जाता। जब इन एलिमेंट्स पर जो सोशल कॉन्टेक्स्ट को मॉडर्नाइज करते हैं, जब उस पर फोकस नहीं किया गया, लोगों की तरबियत पर, लोगों की कम्युनिकेशन स्किल्स पर फोकस नहीं किया गया, लीडरशिप के रोल पर नहीं किया गया, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को ब्रॉड नहीं किया गया और ख़ास तौर पर लोगों को ये आगाह नहीं किया गया कि वो शहरी की हैसियत से अपने फ़राइज़ को कैसे सर अंजाम दे सकते हैं, उनका किरदार मुल्क के लिए कितना अहम है, तो ज़ाहिर है पाकिस्तान के प्रॉपर जो पॉलिटिकल सिस्टम था उसके अंदर भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स सोशल कॉन्टेक्स्ट के हवाले से भी डेवलप हुए और बाज़ औक़ात ख़ुद पॉलिटिकल सिस्टम ने चूँकि अपने फंक्शंस को प्रॉपरली परफॉर्म नहीं किया कि वो माशरे को मॉडर्नाइज़ करता, माशरे को डेवलप करता, तो ये जो दो तरफ़ा मसाइल का शिकार रहा पाकिस्तान, उसकी वजह से आज भी पाकिस्तान के सियासी निज़ाम में बहुत सारे चैलेंजेस हैं, बहुत सारे मसाइल हैं और Political Sociology का जो स्कोप है वो इसके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग डिबेट जो है वो प्रोवाइड करता है तमाम स्टूडेंट्स को भी और पॉलिटिकल फ़िलासफ़र्स को भी।